नमस्कार। आइए सुनते हैं रबिन्द्रनाथ टैगोर जी के द्वारा लिखा हुआ उपन्यास चोखेर बाली का दूसरा भाग। आगे बढ़ने के पहले जानते हैं पिछले भाग की कहानी। राजलक्ष्मी अपने बेटे महेंद्र का विवाह कराना चाहती है, पर वो विवाह तो क्या लड़की तक देखने को राजी नहीं होता। राजलक्ष्मी की विधवा देवरानी अन्नपूर्णा उन्हीं के साथ रहती हैं। उसकी भांजी आशालता, जिसका इस दुनिया में कोई नहीं है, वह विवाह करवाना चाहती हैं। चाहती तो यह है कि वह विवाह महेंद्र के साथ ही हो, पर बोल नहीं पाती। महेंद्र उनके मन की बात ताड़ लेता है और कहता है कि वह बिहारी, जो कि महेंद्र के बचपन का मित्र है, को इस विवाह के लिए मना लेगा। वे लड़की देखने जाते हैं, पर इस बात की भनक महेंद्र की माँ यानी राजलक्ष्मी को बिल्कुल भी नहीं है। लड़की दिखाई में महेंद्र को आशा लता बहुत पसंद आ जाती है। वह बिहारी से कहता है कि वह इस विवाह के लिए ना कर दे, ताकि महेंद्र खुद आशा लता से विवाह कर ले। बिहारी को भी कहीं ना कहीं लड़की पसंद थी, पर महेंद्र के दबाव में वो पीछे हट जाता है। पर यह सारी बातें राजलक्ष्मी को रास नहीं आती। वो तब से ही इस बात से जली भुनी थी जब महेंद्र और बिहारी उनसे छिप कर लड़की देखने गए थे, पर पुत्र के दबाव में उन्हें भी झुकना पड़ा। वो कहीं ना कहीं अन्नपूर्णा को इसका दोषी समझ बैठी हैं। महेंद्र का विवाह आशालता से हो जाता है। अब राजलक्ष्मी चाहती है कि आशालता कुछ दिन अपने चाचा के घर ही रहे ताकि महेंद्र की पढ़ाई लिखाई में हर्ज न हो। पर महेंद्र अपनी माँ से कहता है कि आशालता के रहने से उसके पढ़ने में कोई तकलीफ नहीं होगी, वह उसे उसके चाचा के घर नहीं भेजना चाहता। इस पर राजलक्ष्मी चिढ़ जाती है। अब सुनते हैं आगे की कहानी। आखिर राजलक्ष्मी असीम उत्साह से वधू को गृहस्थी के कामकाज सिखाने में जुट गई। भंडार, रसोई, पूजा घर में आशा के दिन कटने लगे। रात को अपने साथ सुलाकर वह उसके आत्मीय विछोह की कमी भी पूरा करने लगी। काफी सोच समझकर अन्नपूर्णा आशा से दूर ही रहा करती। कोई अभिभावक जब खुद सारी ईख का रस चूसने लगता है, तब निराश बच्चे की रंजिश कम नहीं होती। महेंद्र की हालत भी वैसी ही हो गई। उसकी आंखों के सामने ही नवयुवती वधू का सारा मीठा रस गृहस्थी के कामों में निचुड़ता रहे या भला उसे कैसे सहा जाता। अन्नपूर्णा जानती थी कि राजलक्ष्मी ज्यादती कर रही है, फिर भी उन्होंने कहा, क्यों बेटे, बहू को गृहस्थी के धंधे सिखाए जा रहे हैं, अच्छा ही तो है। आजकल की लड़कियों की तरह उपन्यास पढ़ना, कारपेट बुनना और सिर्फ बाबू बने रहना क्या अच्छा है? महेंद्र उत्तेजित होकर बोला, आजकल की लड़कियां आजकल की लड़कियों की तरह ही तो रहेंगी, वह चाहे भली हो चाहे बुरी। मेरी स्त्री अगर मेरी तरह उपन्यास पढ़कर रस ले सके तो इसमें बुराई की क्या बात है? यह न तो परिहास की बात है न पछतावे की।
अन्नपूर्णा के कमरे में बेटे की आवाज़ सुनकर राजलक्ष्मी सब कुछ छोड़कर आ खड़ी हुई, रूखे स्वर में बोली, क्या मंसूबे बनाए जा रहे हैं? महेंद्र वैसे ही उत्तेजित भाव से बोला, मंसूबे क्या होंगे? बहू को घर में नौकरानी की तरह काम मैं न करने दूंगा। माँ ने अपनी तीखी जलन को दबाकर बड़े ही तीखे धीर भाव से कहा, आखिर उसे क्या करना होगा? महेंद्र बोला, मैं उसे पढ़ना लिखना सिखाऊंगा। राजलक्ष्मी कुछ न बोली, तेजी से कदम बढ़ाते हुए चली गई और बहू का हाथ पकड़कर खींचती हुई महेंद्र के पास लाकर बोली, यह रही तुम्हारी बहू, सिखाओ लिखना पढ़ना। राजलक्ष्मी ने फिर अन्नपूर्णा की तरफ पलटकर गले में आंचल डालकर कहा, माफ करो मंजली बहू, माफ करो, तुम्हारी भांजी की मर्यादा मेरी समझ में ना आई। मैंने इसके कोमल हाथों में हल्दी लगाई है, अब तुम इसे धो पोंछकर परी बनाकर रखो, महेंद्र को सौंपो, या आराम से पढ़ना लिखना सीखे, नौकरानी का काम मैं करूंगी। राजलक्ष्मी अपने कमरे में चली गई और दरवाज़ा जोर से बंद कर लिया। शोभ से अन्नपूर्णा जमीन पर बैठ गई। अचानक यह क्या हो गया आशा के पल्ले नहीं पड़ा कि माजरा क्या है। महेंद्र नाराज हो गया, मन ही मन बोला, जो हुआ सो हुआ, अब से अपनी स्त्री का भार अपने हाथों में लेना ही पड़ेगा, नहीं तो जुल्म होगा। मन और कर्तव्य बोध दोनों मिल जाए तो अच्छा लगता है। पत्नी की उन्नति के चक्कर में महेंद्र रम गया। अब न तो उसे काम का ध्यान रहा, न लोगों की परवाह। घमंडी राजलक्ष्मी ने अपने आप कहा, अब अगर महेंद्र बीवी को लेकर मेरे दरवाजे पर सिर पीटकर जान भी दे दे तो भी मैं मुड़ कर न देखूंगी। देखती हूँ माँ को छोड़कर बीवी के साथ कैसे रहेगा। दिन बीतने लगे। राजलक्ष्मी के दरवाजे पर किसी अनुतप्त के पांवों की आहट न सुनाई पड़ी। राजलक्ष्मी ने अपने मन में तय किया, अच्छा माफी मांगने आएगा तो माफ कर दूंगी, नहीं तो जाएगा कहाँ, बहुत दुखी हो जाएगा बेचारा। लेकिन माफी कोई मांगे तभी तो आप माफ कर सकते हैं। कोई माफी के लिए दहलीज पर आया ही नहीं। राजलक्ष्मी ने सोचा कि मैं ही जाकर उसे क्षमा कराऊंगी, लड़का रूठ गया है तो क्या माँ भी रूठी रहे। तिमंजिले पर एक कोने के छोटे से कमरे में महेंद्र सोया करता था। वही उसके पढ़ने की जगह भी थी। इधर कई दिनों से माँ ने उसके कपड़े सहेजने, बिस्तर बिछाने, झाड़ने बुहारने में कोई दिलचस्पी नहीं ली थी। मातृ स्नेह के जिन कर्तव्यों की वह आदी थी, बहुत दिनों तक उन कामों को न करने से वह दुखी हो गई। उस दिन दोपहर को एकाएक मन में आया, अभी महेंद्र कॉलेज गया होगा, इसी बीच उसका कमरा ठीक कर रहा हूँ, लौटकर वह समझ जाएगा कि कमरे में माँ का हाथ फिरा है।
सीढ़ियों से राजलक्ष्मी ऊपर गई। महेंद्र के कमरे में दरवाजे का एक पल्ला खुला था। सामने जाते ही मानो कांटा चुभ गया। चौंक कर ठिठक गई। देखा महेंद्र फर्श पर लेटा है और दरवाजे की तरफ पीठ किए बहू धीरे धीरे उसके पांव सहला रही है। दोपहर की तेज धूप में खुले कमरे में दाम्पत्य लीला देखकर राजलक्ष्मी शर्म और धिक्कार से सिमट गई और चुपचाप नीचे उतर गई। कुछ दिन सूखा पड़ने से नाज के जो पौधे सूख कर पीले पड़ जाते हैं, बारिश आने पे वे तुरंत बढ़ जाते हैं। आशा के साथ भी ऐसा ही हुआ। जहां उसका रक्त संबंध था, वहां वह कभी आत्मीयता का दावा न कर सकी। आज पराए घर में जब उसे बिना मांगे हक मिला तो उसने इसे लेने में देर न की। उस दिन दोपहर में राजलक्ष्मी नीचे उतर आई। उन्होंने सोचा अन्नपूर्णा को जगाया जाए। बोली, अरे ओ मंजली, जरा जाकर देख तुम्हारी नवाब की बेटी नवाब के घर से कैसा पाठ पढ़कर आई है। घर के आज बड़े बूढ़े होते तो। अन्नपूर्णा ने कातर होकर कहा, दीदी अपनी बहू को तुम शिक्षा दो या हुकूमत चलाओ, मुझे क्या, मुझसे क्यों कह रही हो? राजलक्ष्मी धनुष की तनी डोर से टंकार उठी, हाँ मेरी बहू, जब तक तुम मंत्री हो वह मुझे कैसे मान सकती है? यह सुनकर अन्नपूर्णा पैर पटकती हुई महेंद्र के कमरे में पहुंच गई। आशा से बोली, तू इस तरह मेरा सिर नीचा करेगी रे मुंहजली, शर्म नहीं आती, हया नहीं है, समय असमय का ख्याल नहीं, बूढ़ी सास पर गृहस्थी का सारा बोझ डालकर तुम यहाँ आराम फरमा रही हो। मेरा ही नसीब जला कि मैं तुझे इस घर में लेकर आई। यह कहते कहते उनकी आंखों से आंसू बहने लगे और आशा भी सिर झुकाए आंचल के छोर को नाखून से नोचती हुई चुपचाप रोने लगी। महेंद्र ने कहा, चाची तुम नाहक बहू की लालत मलालत कर रही हो, मैंने ही उसे रोक कर रखा है। अन्नपूर्णा ने कहा, तो रोक कर कौन सा अच्छा काम किया है, या तुम उसे क्या शिक्षा दे रहे हो? महेंद्र बोला, यह देखो, इसके लिए मैं स्लेट, बही, किताब सब खरीद कर लाया हूँ। इसे मैं पढ़ना लिखना सिखाऊंगा, चाहे लोग मेरी निंदा ही क्यों न करें। अन्नपूर्णा बोली, ठीक है, लेकिन क्या यह तमाम दिन? शाम के बाद घंटा आधा घंटा पढ़ लिया बस। घंटा आधा घंटा पढ़ना ही तो काफी होगा ना? महेंद्र, इतना आसान नहीं है चाची, पढ़ने लिखने में समय लगता है। अन्नपूर्णा खींच कर चली गई। आशा भी उनके पीछे पीछे चल पड़ी। महेंद्र दरवाजा रोककर खड़ा हो गया। उसने आशा की गीली आंखों की विनती न मानी। वैसे आशा को नहीं लगता कि पढ़ना लिखना जरूरी भी है, फिर भी वह अपने पति की खातिर किताबों पर एक बारगी झुककर सिर हिलाती हुई बताई चीजों को याद करती रहती। कमरे के कोने में छोटी सी मेज पर डॉक्टरी की किताब खोले मास्टर साहब कुर्सी पर बैठे होते, बीच बीच में कनखियों से छात्रा को देखते रहते।
अचानक अपनी किताब बंद करके आवाज़ दी, चुन्नी? यह आशा का घरेलू नाम था। आशा ने चौंक कर उधर देखा। वह बोला, जरा लाओ तो किताब, देखूँ क्या पढ़ रही हो। आशा को लगा जांच होगी, उसमें पास होने की उम्मीद कम ही थी। आगे आगे पाठ, पीछे पीछे सपाट, कुछ यही हाल था। एक हाथ से उसकी कमर को कसकर लपेटते हुए दूसरे हाथ से किताब पकड़कर महेंद्र ने पूछा, आज कितना पढ़ गई, देखो तो? जिन पंक्तियों पर वह सरसरी निगाह फेर गई थी वही दिखा दिया। महेंद्र ने अचरज से कहा, ओह, इतना पढ़ गई, मैंने कितना पढ़ा बताऊं? महेंद्र ने अपनी किताब के किसी अध्याय का शीर्षक भर दिखा दिया। अचरज से बड़ी बड़ी आंखें करके आशा ने पूछा, तो इतनी देर से क्या कर रहे थे? उसकी ठोड़ी पकड़कर महेंद्र ने कहा, मैं किसी के बारे में सोच रहा था और जिसके बारे में सोच रहा था वह दीमक का वर्णन पढ़ने में मशगूल थी। इस बेवजह शिकायत का सटीक जवाब आशा दे सकती थी, लेकिन प्रेम की प्रतियोगिता में झूठी हार मान लेनी पड़ती है। ऐसे ही एक रोज महेंद्र मौजूद नहीं था। मौका पाकर आशा पढ़ने गई कि अचानक कहीं से महेंद्र ने उसकी आंखें मीच ली और किताब छीन कर कहने लगा, बेरहम, मैं नहीं होता हूं तो तुम मेरे बारे में सोचती तक नहीं, किताबों में डूब जाती हो। आशा ने कहा, तुम मुझे गंवार बनाए रखोगे? महेंद्र ने कहा, तुम्हारी कृपा से अपनी ही विद्या कौन सी आगे बढ़ रही है? महेंद्र की बात आशा को लग गई। फौरन चल देने का उपक्रम करती हुई बोली, मैंने तुम्हारी पढ़ाई में ऐसी कौन सी रुकावट डाली है? उसका हाथ थामकर महेंद्र ने कहा, यह तुम नहीं समझोगी। मुझे भूलकर तुम जितनी आसानी से पढ़ लिख लेती हो, तुम्हें भूलकर उतनी आसानी से मैं नहीं लिख पढ़ पाता। शिक्षक ही जब शिक्षा की सबसे बड़ी बाधा हो तो छात्रा की क्या मजाल कि विद्या के वन में राह बनाकर चल सके। कभी कभी मौसी की झिड़की याद आती तो चित्त विचलित हो जाता, सास को देखकर शर्म से गड़ जाती, लेकिन सास उसे किसी काम को न कहती। अपने मन से उनकी मदद करना चाहती तो वह पढ़ाई के हर्जे की बात कहकर उसे वापस भेज देती। आखिर अन्नपूर्णा ने आशा से कहा, तेरे जो पढ़ाई चल रही है उसे तो देख ही रही हूँ, महेंद्र को क्या डॉक्टरी का इम्तिहान न देने देगी? यह सुनकर आशा ने अपने जी को कड़ा किया और महेंद्र से कहा, तुम्हारे इम्तिहान की तैयारी नहीं हो पा रही है, आज से मैं नीचे मौसी के कमरे में रहा करूंगी।
इस उम्र में ऐसा कठोर संन्यास व्रत, सोने के कमरे से एक बारगी मौसी के कमरे में निर्वासन, ऐसी कठोर प्रतिज्ञा करते हुए उसकी आंखों के कोने में आंसू झलक पड़े, बेबस होंठ कांप उठे और गला रुंध गया। महेंद्र बोला, बेहतर है, चाची के ही कमरे में चले चलो, मगर तब उन्हें यहाँ हमारे कमरे में ऊपर आकर रहना पड़ेगा। ऐसा एक गंभीर प्रस्ताव मजाक बनकर रह गया। आशा इससे नाराज हुई। महेंद्र ने कहा, इससे तो अच्छा यह है कि तुम रात दिन मुझे अपनी आंखों आंखों में रखो और मेरी निगरानी करो, फिर देखो मेरी इम्तिहान की पढ़ाई चलती है कि नहीं। बड़ी आसानी से आखिर यही बात तय हो गई। इन निगाहों के पहरे वाला काम कैसा चलता था विस्तार से बताने की ज़रूरत नहीं। इतना ही कह देना काफ़ी होगा कि उस साल महेंद्र इम्तिहान में फेल हो गया और चारों पाठ के लंबे वर्णन के बावजूद पुरुभुज के बारे में आशा की अनभिज्ञता दूर न हो सकी। उनका यह अनूठा पठन पाठन एक बारगी निर्विघ्न चलता रहा हो ऐसा नहीं। बीच बीच में बिहारी आकर बड़ी गड़बड़ी मचाता। महेंद्र भैया की पुकार मचाकर वह आसमान सिर पर उठा लेता। महेंद्र को उसके सोने के कमरे के मान से खींचकर बाहर किए बिना उसे चैन न पड़ता। महेंद्र की वह बड़ी खिंचाई करता कि वह अपनी पढ़ाई लिखाई में ढिलाई कर रहा है। आशा से कहता, भाभी निगल जाने से हजम नहीं होता, चबा चबा कर खाना चाहिए। अभी तो सारा भोजन एक ही कौर में निगल रही हो, बाद में हाजमे की गोली ढूंढे न मिलेगी। महेंद्र कहता, चुन्नी इसकी सुनो ही मत, इसे हमारे सुख से रश्क होता है। बिहारी कहता, सुख जब तुम्हारी मुट्ठी में है तो इस तरह से भागो कि औरों को रश्क ना हो। महेंद्र जवाब देता, औरों के रश्क से सुख जो होता है, चुन्नी जरा सी चूक से मैं तुम्हें इस गधे के हाथों में सौंप रहा था। बिहारी लाल आंखों में कहता, चुप। इन बातों से आशा बिहारी पर मन ही मन कुड़ जाती। कभी बिहारी से उसकी शादी की बात चली थी, इसी से वह बिहारी से खींची खींची रहती या बिहारी समझता था और महेंद्र इसी बात का मजाक किया करता था। राजलक्ष्मी बिहारी से दुखड़ा रोया करती। बिहारी कहता, माँ कीड़े जब घर बनाते हैं तो उतना खतरा नहीं रहता, लेकिन जब उसे काट कर वे उड़ जाते हैं तो उन्हें लौटाना मुश्किल होता है। किसे पता था कि वह तुम्हारे बंधन को इस तरह तोड़ फेंकेगा? महेंद्र के फेल होने की खबर से राजलक्ष्मी धधक उठी, जैसे गर्मियों की आकस्मिक आग लहक उठती है। लेकिन उन सब की जलन और चिंगारी भोगनी पड़ी अन्नपूर्णा को। उसका तो खाना सोना जैसे सब हराम हो गया।
एक दिन बारिश हो रही थी, बादल घिरे हुए थे। ऐसे में बदन पर एक सुहासित महीन चादर और जूही की माला गले में डाले महेंद्र मग्न मन अपने सोने के कमरे में पहुँचा। अचानक आशा को चौंका देने के विचार से उसने अपने जूते की आवाज़ न होने दी। झाँक कर देखा, पूरब की खुली खिड़की से पानी के छींटे लिए हवा के तीखे झोंके कमरे में आ रहे हैं। दिया बुझ गया है और आशा नीचे बिछावन पर पड़ी रो रही है। महेंद्र जल्दी से उसके नज़दीक आ गया और उसने पूछा, क्या बात है? वह दूने आवेग से रोने लगी। बड़ी देर के बाद महेंद्र को जवाब मिला, मौसी से और बर्दाश्त न हो सका, वो अपने फुफेरे भाई के यहाँ चली गई। महेंद्र के मन में आया, गई तो गई, लेकिन बदले में ऐसे सुहानी साँझ को खराब कर गई। अंत में सारा गुस्सा माँ पर आया। वही तो इन सारे अनर्थों की जड़ है। महेंद्र ने कहा, हम भी वहीं चले जाएँगे जहाँ चाची गई हैं। देखते हैं माँ किससे झगड़ती हैं। उसने नाहक ही शोरगुल के साथ असबाब बांधने के लिए कुली को बुलाना शुरू कर दिया। राजलक्ष्मी समझ गई। धीरे धीरे महेंद्र के पास आई, शांत स्वर में पूछा, कहाँ जा रहा है? महेंद्र ने पहले कोई जवाब न दिया। दो तीन बार पूछे जाने पर बताया, चाची के पास। राजलक्ष्मी बोली, अरे तो मैं ही उन्हें यहाँ बुलाए देती हूँ। राजलक्ष्मी उसी समय पालकी पर सवार होकर अन्नपूर्णा के घर गईं। गले में कपड़ा डालकर हाथ जोड़ते हुए कहा, मंझली बहू, मुझे माफ कर दो। अन्नपूर्णा ने जल्दी जल्दी उनके पैरों की धूली ली, कातर स्वर में कहा, दीदी मुझे क्यों दोषी बना रही हो? तुम जैसा हुक्म दोगी वैसा ही करूंगी। राजलक्ष्मी ने कहा, तुम चली आई हो तो मेरे बेटा पुतोहू भी घर छोड़कर यहीं आ रहे हैं। यह कहते कहते वह रो पड़ी। जेठानी देवरानी दोनों घर लौट आई। तब भी वर्षा हो रही थी। अन्नपूर्णा जब महेंद्र के कमरे में पहुँची, आशा का रोना थम चुका था। महेंद्र बातों से उसे हंसाने की कोशिश कर रहा था। आसार थे कि बदलियां यूँ ही नहीं गुजर जाएँगी। अन्नपूर्णा ने कहा, चुन्नी तो मुझे घर में रहने भी न देगी और मैं कहीं और जाऊँ तो भी पीछे लग जाएगी। क्या मेरे लिए कहीं भी चैन नहीं? आशा चौंक पड़ी। महेंद्र खींच कर बोला, क्यों चाची, चुन्नी ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? अन्नपूर्णा ने कहा, बहू की ऐसी बेहयाई बर्दाश्त न हो सकी, तभी यहाँ से चली गई थी। फिर अपनी सास को रुलाकर मुंहजली ने मुझे क्यों बुलवाया? जीवन के इस अध्याय में माँ चाची की ऐसी विघ्नकारिणी होती है, महेंद्र को इसका पता न था।
दूसरे दिन राजलक्ष्मी ने बिहारी को बुलवा कर कहा, बेटा बिहारी, तुम एक बार महेंद्र से पूछकर तो देखो, जमाने से गांव नहीं गए, मैं एक बार बरसात में गांव जाना चाहती हूँ। बिहारी ने कहा, जमाने से नहीं गई तो क्या हुआ, खैर मैं पूछकर देखता हूँ, मगर वह राजी भी होगा ऐसा नहीं लगता। महेंद्र ने कहा, जन्मभूमि को देखने की इच्छा जरूर होती है, लेकिन माँ का वहाँ ज़्यादा दिन रहना अच्छा न होगा, बरसात के मौसम में वह जगह अच्छी नहीं। महेंद्र बड़ी आसानी से राजी हो गया, इससे बिहारी कुढ़ गया। बोला, माँ अकेली जाएंगी, वहाँ उनकी देखभाल कौन करेगा? भाभी को भी साथ भेज दो ना। कहकर बिहारी हंसा। बिहारी के इस गहरे व्यंग्य से कुंठित होकर महेंद्र ने कहा, मेरे लिए यह कोई मुश्किल है क्या? मगर बात इससे आगे न बढ़ी। बिहारी इसी तरह आशा के मन को विमुख कर दिया करता और यह जानकर कि आशा इससे कुड़ती है उसे मजा आता। यह कहना बेकार होगा, राजलक्ष्मी जन्मभूमि के दर्शन के लिए उतनी बेताब न थी। गर्मी के दिनों में जब नदी का पानी सूख जाता है तो मल्लाह कदम कदम पर लग्घी से थाह लेता है कि कहाँ कितना पानी है। राजलक्ष्मी ने सोचा न था कि उनके बरसात में गांव जाने का प्रस्ताव इतनी जल्दी मंजूर हो जाएगा। सोचा, अन्नपूर्णा और मेरे दोनों के घर से बाहर जाने में कितना फर्क है। अन्नपूर्णा भीतरी मतलब समझ गई, कहने लगी, दीदी जाएंगी तो मैं भी न रह सकूंगी। महेंद्र ने माँ से कहा, सुन लिया तुमने, तुम जाओगी तो चाची भी जाएंगी, अपनी गृहस्थी का क्या होगा फिर? राजलक्ष्मी विद्वेष के जहर से जर्जर होकर बोली, तुम भी जा रही हो मंजली, तुम्हारे जाने से काम कैसे चलेगा? नहीं, तुम्हें तो रहना ही पड़ेगा। राजलक्ष्मी उतावली हो गई। दूसरे दिन दोपहर को ही तैयार हो गई। महेंद्र ही उन्हें पहुंचाने जाएगा, इसमें किसी को कोई शुभा न था। लेकिन रवाना होते वक्त मालूम पड़ा कि महेंद्र ने मां के साथ जाने के लिए प्यादे और दरबान तक रख दिए हैं। बिहारी ने पूछा, तुम अभी तक तैयार नहीं हुए क्या भैया? महेंद्र ने लजा कर कहा, मेरे कॉलेज की। बिहारी ने कहा, खैर तुम छोड़ो, मैं ही छोड़ आता हूँ। महेंद्र मन ही मन नाराज हुआ। अकेले में आशा से बोला, सचमुच बिहारी ने ज्यादती शुरू कर दी है। वह यह दिखाना चाहता है कि वह माँ का ख्याल मुझसे ज्यादा रखता है।
अन्नपूर्णा को मौन रह जाना पड़ा, परंतु लाज, कुढ़न और खींच से वह सिमटी रही। चाची में यह दुराव देखकर महेंद्र नाराज़ हुआ और आशा भी रूठी रही। राजलक्ष्मी मैके पहुँची। तय था कि उन्हें छोड़कर बिहारी आ जाएगा, लेकिन वहाँ की हालत देखकर वह वहीं ठहर गया। राजलक्ष्मी के मैके में महज दो एक बूढ़ी विधवाएँ थीं। चारों तरफ़ घना जंगल और बाँस की झाड़ियाँ, पोखर का हरा भरा पानी, दिन दोपहर में सियार की हुआ हुआ से राजलक्ष्मी की रूह कांप उठती। बिहारी ने कहा, माँ जन्मभूमि यह ज़रूर है, मगर इसे स्वर्गादपि गरियसी तो हरगिज नहीं कहा जा सकता। तुम्हें यहाँ अकेली छोड़कर लौट जाऊँ तो मुझे पाप लगेगा। राजलक्ष्मी के प्राण भी कांप उठे। ऐसे में विनोदिनी भी आ गई। विनोदिनी की कभी महेंद्र से और कभी बिहारी से विवाह की बात चली थी। विधाता की लिखी भाग्य लिपि से जिस आदमी से उसका विवाह हुआ वह जल्दी ही चल बसा। अब विनोदिनी घने जंगल में अकेली लता सी इस गाँव में घुट कर जी रही थी। वही अनाथ राजलक्ष्मी के पास आई, उन्हें प्रणाम किया और उनकी सेवा जतन में जुट गई। सेवा तो सेवा है, घड़ी भर को आलस नहीं। काम की कैसी सफ़ाई, कितनी अच्छी रसोई, कैसी मीठी बातचीत। राजलक्ष्मी कहती, काफ़ी देर हो चुकी है बिटिया, तुम भी थोड़ा सा खा लो जाकर। वैसे राजलक्ष्मी उसकी फुफिया सास थी। अपने प्रति बड़ी लापरवाही दिखाती हुई विनोदिनी कहती, हमारे दुख सहने वाले शरीर में नाराज़गी की गुंजाइश नहीं। आहा, इतने दिनों बाद तो अपनी जन्मभूमि आई हो, यहाँ है भी क्या, काहे से तुम्हारा आदर करूँ? बिहारी तो दो ही दिनों में मोहल्ले भर का बुज़ुर्ग बन बैठा। कोई दवा दारू तो कोई मुकदमे के राय मशवरे के लिए आता। कोई उसकी इसलिए खुशामद करता कि किसी बड़े दफ्तर में उसके बेटे को नौकरी दिला दे। कोई उससे अपनी दरख्वास्त लिखवाता। बूढ़ों की बैठक और कुली मजूरों के ताड़ी के अड्डे तक वह समान रूप से आता जाता। सभी उसका सम्मान करते। गवई गाँव में आए कलकत्ता के उस नवयुवक के निर्वासन दंड को भी विनोदिनी अंतःपुर की ओट से हल्का करने की भरसक कोशिश किया करती। मोहल्ले का चक्कर काटकर जब भी वह आता तो पाता कि किसी ने उसके कमरे को बड़े जतन से सहेज संवार दिया है। कांसे के एक गिलास में कुछ फूल पत्तों का गुच्छा सजा रखा है और सिरहाने के एक तरफ़ पढ़ने योग्य कुछ किताबें रख दी हैं। किताबों में किसी महिला के हाथ से बड़ी कंजूसी के साथ छोटे अक्षरों में नाम लिखा है। गांवों में अतिथि सत्कार का जो आम तरीका है, उसमें और इसमें थोड़ा फ़र्क था। उसी का ज़िक्र करते हुए बिहारी जब तारीफ़ करता तो राजलक्ष्मी कहती, और ऐसी लड़की को तुम लोगों ने कबूल नहीं किया। हँसते हुए बिहारी कहता, बेशक हमने अच्छा नहीं किया माँ, ठगा गया, मगर एक बात है, विवाह न करके ठगना बेहतर है, ब्याह करके ठगाता तो मुसीबत थी।
राजलक्ष्मी के जी में बार बार यही आता रहता, यही तो मेरी बहू होने योग्य थी, क्यों न हुई भला। राजलक्ष्मी कलकत्ता लौटने का जिक्र करती कि विनोदिनी की आंखें छलछला उठती, कहती, आखिर तुम दो दिनों के लिए क्यों आई बुआ? अब तुम्हें छोड़कर मैं कैसे रहूंगी? भावावेश में राजलक्ष्मी कह उठती, तू मेरी बहू क्यों न हुई बेटी, मैं तुझे कलेजे से लगाए रखती। सुनकर शर्म से विनोदिनी किसी बहाने वहां से हट जाती। राजलक्ष्मी इस इंतजार में थी कि कलकत्ता से विनीत अनुरोध का कोई पत्र आएगा। माँ से अलग महेंद्र आज तक इतने दिन कभी नहीं रहा था। माँ के इस लंबे विछोह ने निश्चय ही उसके सब्र का बांध तोड़ दिया होगा। राजलक्ष्मी बेटे के गिड़गिड़ाहट भरे पत्र का इंतजार कर रही थी। बिहारी के नाम महेंद्र का पत्र आया। लिखा था, लगता है माँ बहुत दिनों के बाद मैके गई हैं, शायद बड़े मजे में होंगी। राजलक्ष्मी ने सोचा, महेंद्र ने रूठ कर ऐसा लिखा है, बड़े मजे में होंगी। महेंद्र को छोड़कर बदनसीब माँ भला सुख से कैसे रह सकती है। अरे बिहारी, उसके बाद क्या लिखा है उसने, पढ़कर सुना तो जरा। बिहारी बोला, और कुछ नहीं लिखा है माँ। उसने पत्र को मुट्ठी से दबोच कर एक कॉपी में रखा और कमरे में एक और धप से पटक दिया। राजलक्ष्मी अब भला स्थिर रह सकती थी? हो न हो महेंद्र माँ पर इतना नाराज हुआ है कि बिहारी ने पढ़कर सुनाया नहीं। गौ के थन पर चोट करके बछड़ा जिस प्रकार दूध और वात्सल्य का संचार करता है, उसी प्रकार महेंद्र की नाराजगी ने आघात पहुंचाकर राजलक्ष्मी के घुटे वात्सल्य को उभार दिया। उन्होंने महेंद्र को माफ कर दिया। बोली, आहा, अपनी बहू को लेकर महेंद्र सुख है, रहे जैसे भी हो, वह सुख से रहे। जो माँ उसे छोड़कर कभी एक पल नहीं रह सकती, वही उसे छोड़कर चली आई है, इसलिए महेंद्र अपनी माँ से नाराज हो गया है। रह रहकर उनकी आंखों से आंसू उमड़ने लगे। उस दिन वह बार बार बिहारी से जाकर कहती रही, बेटे तुम जरा जाकर नहा लो, यहाँ बड़ी बेपरवाही हो रही है तुम्हारी। बिहारी का जी भी नहाने खाने को न था। वह बोला, मुझ जैसे अभागे बेपरवाही ठीक रहते हैं। राजलक्ष्मी अड़ गई, नहीं नहीं नहा लो। बार बार जिद करने से बिहारी नहाने गया। उसका कमरे से बाहर कदम रखना था कि झपट कर राजलक्ष्मी ने वह किताब उठा ली और उसके अंदर से पत्र को निकाला। पत्र उसने विनोदिनी को दिया, कहा, पढ़कर देख तो जरा, महेंद्र ने बिहारी को क्या लिखा है।
पत्र पढ़कर विनोदिनी सुनाने लगी। शुरू में महेंद्र ने माँ के बारे में लिखा था, लेकिन बड़ा मुख्तसर। बिहारी ने जितना भर सुनाया, उससे ज़्यादा कुछ नहीं। उसके बाद आशा का ज़िक्र था, जो मौज मज़े और खुशियों से विभोर होकर लिखा गया था। विनोदिनी ने थोड़ा पढ़ा और शर्म से रुक गई, कहा, यह क्या सुनोगे बुआ? राजलक्ष्मी का स्नेह से अकुलाया चेहरा पल भर में पत्थर जैसा सख्त हो गया। जरा देर चुप रही, फिर बोली, रहने दो। चिट्ठी उन्होंने वापस न ली और वहाँ से चली गई। चिट्ठी लेकर विनोदिनी को क्या रस मिला वही जाने। पढ़ते पढ़ते उसकी आँखें दोपहर के तपे बालू सी जलने लगी। उसका निश्वास रेगिस्तान की बयार जैसा गर्म हो उठा। कैसा है महेंद्र? कैसी है आशा? और इन दोनों का प्रेम भी कैसा है? यही बात उसके मन को मथने लगी। पत्र को गोद में डाले, पाँव फैलाए, दीवार से पीठ टिकाकर सामने ताकती हुई वह बड़ी देर तक सोचती रही। महेंद्र की वह चिट्ठी बिहारी को फिर ढूंढे न मिली। अचानक उसी दिन दोपहर में अन्नपूर्णा आधम की। किसी बुरी खबर की आशंका से राजलक्ष्मी का कलेजा सहसा कांप उठा। कुछ पूछने की उन्हें हिम्मत न हुई। वे फक पड़े चेहरे से अन्नपूर्णा की तरफ़ ताकती रह गईं। अन्नपूर्णा ने कहा, कलकत्ता का सब समाचार ठीक है। राजलक्ष्मी ने पूछा, फिर तुम यहाँ कैसे? अन्नपूर्णा बोली, दीदी अपनी गृहस्थी जाकर तुम ही संभालो। संसार से मेरा जी उचट गया है। मैं काशी जाने का तय करके निकली हूँ। तुम्हें प्रणाम करने आ गई। जाने में, अनजाने में जितने भी कसूर हुए हैं माफ़ करना। तुम्हारी बहू। कहते कहते उनकी आँखों से आँसू छलक उठे। वह नादान बच्ची है, उसकी माँ नहीं है। वह दोषी हो चाहे निर्दोष, तुम्हारी ही है। अन्नपूर्णा और कुछ न बोल सकी। राजलक्ष्मी जल्दी से उसके नहाने खाने का इंतज़ाम करने चली गई। बिहारी को मालूम हुआ तो वह घोष की मढ़िया से दौड़ा आया। अन्नपूर्णा को प्रणाम करके बोला, ऐसा भी होता है भला? हम सबको निर्दयी की तरह ठुकरा कर तुम चल दोगी? आँसू जब्त करके अन्नपूर्णा ने कहा, मुझे अब फेरने की कोशिश न करो बिहारी, तुम लोग सुखी से रहो, मेरे लिए कुछ रुका न रहेगा। बिहारी कुछ क्षण चुप रहा, फिर बोला, महेंद्र की किस्मत खोटी है, उसने तुम्हें रुखसत कर दिया? अन्नपूर्णा चौंक कर बोली, ऐसा मत कहो, मैं उस पर बिल्कुल नाराज़ नहीं हूँ, मेरे गए बिना उनका भला न होगा। बहुत दूर ताकता हुआ बिहारी चुप बैठा रहा। अपने आंचल से सोने की दो बालियाँ निकालकर अन्नपूर्णा बोली, बेटे ये बालियाँ रख ले, बहू आए तो मेरा आशीर्वाद जताकर उसे पहना देना।
बालियां मस्तक से लगाकर आंसू छिपाने के लिए बिहारी बगल के कमरे में चला गया। अन्नपूर्णा जाते वक्त बोली, मेरे महेंद्र और मेरी आशा का ध्यान रखना बिहारी। राजलक्ष्मी के हाथों में उन्होंने एक कागज दिया और कहा, ससुर जी की जायदाद में मेरा जो हिस्सा है वह मैंने इस वसीयत में महेंद्र को लिख दिया है। मुझे हर माह सिर्फ पंद्रह रुपये भेज दिया करना। झुककर उन्होंने राजलक्ष्मी के पैरों की धूल माथे से लगाई और तीर्थ यात्रा को निकल पड़ी। शेष कहानी अगले भाग में। कहानी सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।